नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ रवि कौशल और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक। दिल्ली में आगामी 5 अप्रैल को ऑल इंडिया किसान सभा, ऑल इंडिया खेत मजदूर यूनियन और CITU की तरफ से एक बड़ी रैली का आह्वान किया गया है, जिसमें किसान, खेत मजदूर और इंडस्ट्रियल जो मजदूर हैं वो लोग दिल्ली आएंगे और अपनी बातें रखेंगे। मुख्य मांगे एमएसपी को लेकर हैं, साथ में ले, फोर लेबर कोड्स की वापसी को लेकर भी हैं। इस पूरी रैली के जो रिसेप्शन कमेटी है उनके चेयरमैन हैं प्रोफेसर प्रभात पटनायक। उनसे हम बात करेंगे कि क्यों ये रैली इम्पोर्टेंट है कई नज़रियों से। प्रोफेसर पटनायक, न्यूज़ क्लिक से बात करने के लिए आपका शुक्रिया, है ना। मतलब हमने आपको ना हमेशा स्टूडेंट्स के बीच में पाया कि आप खड़े हैं और जो है स्टूडेंट्स आपको ऐसे सुन रहे हैं, आ, लेकिन ये पूरी अलग तरीके की जिम्मेदारी है, है ना।
जी हाँ, जी हाँ।
अलग अलग किसान किसान हैं, खेत मजदूर हैं, मजदूर और इंडस्ट्रियल मजदूर हैं, उनके अलग अलग सवाल हैं और वो बड़ी संख्या में ये कहा जा रहा है कि ये रैली जो है अभी के इतिहास में सबसे बड़ी रैली होगी। इतनी बड़ी संख्या में लोग आ रहे हैं, लेकिन जो सरकारों का जो हमने हालिया बर्ताव देखा है वो बहुत ही उत्साहजनक तो है नहीं, और सरकारें सुन तो नहीं रही हैं। तो ऐसे में क्यों ज़रूरी है ये रैली या क्यों वो लोग आए हैं?
देखिए, इसके दो कारण हैं, दो कारण हैं जि, जिसकी वजह से ये रैली बहुत ही इम्पोर्टेंट है।
हम्म
पहला तो है कि ये जो तीन वर्ग हैं, मजदूर, खेत मजदूर और किसान, ये तीन वर्ग हमारे समाज में सबसे इम्पोर्टेंट वर्ग हैं। इनका एक साथ आना एक बड़ा हिस्टोरिक, ऐतिहासिक एक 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 मामला है। दूसरी बात यह है कि अभी तक हम अगर इस सरकार की स्ट्रेटजी को देखें, स्ट्रेटजी ऐसा है कि जो मोनोपोलिस्ट है उनको टैक्स कंसेशन दिया जा रहा है, उनको पब्लिक सेक्टर यूनिट्स बेच रहे हैं सस्ते में वगैरह, उन, उन उनको बहुत सारे मटीरियल फ़ायदे मिल रहे हैं। लेकिन जो गरीब हैं, किसान हुए या खेत मजदूर हुए या या मजदूर हुए, उनको कुछ मिल तो नहीं रहा है, बल्कि उनके ऊपर जो बर्डन है, जो वो वो, वो बढ़ रहा है, लेकिन उनका वोट सरकार इस कारण से ले रहा है कि हम आपके लिए मंदिर बना रहे हैं।
हम्म हम्म
तो तो ये जो एक डिस्कोर्स है, ये डिस्कोर्स में दो हिस्से हैं। पहल, पहला हिस्सा तो ये है कि जो कि जो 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 अमीर हैं या जो अच्छे जिनका पोजीशन है, उनको, उनके लिए जो डिस्कोर्स है वो उनके मटेरियल फ़ायदे के बारे में। लेकिन जो गरीबों के लिए डिस्कोर्स है वो उनके मटेरियल फ़ायदे के बारे में नहीं, वो हम मंदिर बना रहे हैं, हिंदू हैं, मुसलमान ख़राब हैं वगैरह वगैरह, जो हेट्रेड अगेंस्ट द माइनॉरिटी वगैरह, इस बेसिस पर उनको अपील किया जा रहा है। जब मोदी जीते 2014 में, एक मुख्य कारण उसका था मुजफ्फरनगर रायट। ओके और अभी भी जो किसान आंदोलन के बाद कई किसान जो वापस गए गाँव में, उनमें उनमें से कई अभी भी मोदी को वोट देते हैं। क्यों देते हैं? उन उन्होंने तो आफ्टर ऑल मोदी के खिलाफ इतने इतना एक साल से ज़्यादा आंदोलन किया, इसीलिए वोट देते हैं कि वो अभी भी कहीं ना कहीं उनके दिमाग में वो हिंदुत्व का है, उसका इम्प्रेशन अभी तक उनके दिमाग में है। तो ये जो रैली है, इस, इस इसका एक सेकंड कारण ये है कि ये डिस्कोर्स बदल रहा है। जो जो गरीबों में जो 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 अभी तक मोदी सरकार ने जो डिस्कोर्स शुरू किया था उसको ये बदल रहा है, तो वो बहुत बहुत ज़रूरी है।
तकरीबन एक करोड़ परिवारों परिवारों तक ये कैंपेन पूरा गज जाएगा नहीं?
जी हाँ, जी हाँ, एक करोड़, हाँ।
हम्म, तो
ये तो एक करोड़ परिवार यानी कि परिवार के तो कई सारे सदस्य होते हैं, तो चार चार पाँच करोड़ लोगों के पास गए हैं।
चार करोड़ लोगों को तो
हाँ।
एमएसपी को लेके जो है इस देश में हमने देखा कि किसान तकरीबन 380 दिनों तक बॉर्डर पर डटे रहे थे। अब एमएसपी पे सरकार के जो समर्थक हैं वो ये कहते हैं कि ये जो व्यवस्था है ना, ये किसी काम की व्यवस्था नहीं है और हम जो है ओल्ड सिंड्रोम ऑफ डूम में जी रहे हैं। ये व्यवस्था तब काम करती थी जब स्थितियां थी, जैसे अकाल था तो लोगों को इंसेंटिवाइज करना था कि आप उगाइए ताकि हमारे पास फूड सिक्योरिटी हो। अब तो हमारे पास प्रॉपर फूड सिक्योरिटी है, पूरे संसाधन है, अब कोई जो है इस तरीके की ज़रूरत है नहीं। क्या आप इस पूरे लॉजिक से सहमत हैं?
नहीं, ये बिल्कुल बिल्कुल गलत है। फूड सिक्योरिटी को अगर आप छोड़ दे अभी, जैसे अफ्रीका में, अफ्रीकन देशों में जो फूड सिक्योरिटी था, उन्होंने ऐसे ही कारण की वजह से, ऐसे ही आर्ग्यूमेंट्स के बेसिस पर उन्होंने फूड सिक्योरिटी छोड़ दिया। जब छोड़ दिया तो आप खाना फिर जो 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 अनाज हैं वो तो फिर आप वेस्टर्न देशों से लेते हैं। जब वो लेते हैं तो किसी वक्त भी वो अगर बंद कर दें या उसके ऊपर थोड़ा सा रोक लगा दें तो आपकी तो यहाँ बिल्कुल हालात ख़राब हो जाएँगे।
हम्म।
जैसे अफ्रीका में हुआ है, अफ्रीका में हमने देखा कि कि वो हॉर्न ऑफ अफ्रीका में जो फैमिन्स वगैरह होते हैं, देखिए अगर भी कोई रोक वो नहीं लगाते हैं, आपको वो ख़रीदने के लिए फॉरेन एक्सचेंज चाहिए। अभी हमारे पास थोड़ा फॉरेन एक्सचेंज है, लेकिन समझ लीजिए कल फॉरेन एक्सचेंज कम हो गए तो उसको ख़रीदना मुश्किल होगा। अगर भी आप फॉरेन एक्सचेंज लेकर उसको ख़रीदते हैं, लोगों के पास ख़रीदने की ताकत होनी चाहिए, यानी कि परचेजिंग पावर। तो आप देश के पास तो फॉरेन एक्सचेंज है, लेकिन लोगों के पास नहीं होगा परचेजिंग पावर। तो अगर परचेजिंग पावर नहीं है तो फिर उनके लिए ख़रीदना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो इसीलिए ये ये सभी कारणों की वजह से हमने एक सिस्टम बनाया अभी तक। वो सिस्टम पूरा का पूरा ऐसे काम कर रहा है कि जैसे हमारे यहाँ प्री इंडिपेंडेंस इंडिपेंडेंस के पहले जैसे फैमिन्स हुआ करते थे, अकाल हुआ करते थे, वो आजकल नहीं होते। लोग अभी भी जितना उनको खाना चाहिए उनको नहीं मिल रहा है, लेकिन उस टाइप के फैमिन जहाँ लाखों लोग, लाखों तादाद में लोग लोग मर मरते थे, वो तो अब नहीं रहा। तो ये जो फूड सिक्योरिटी, इतना बड़ा देश है, इतने लोग हैं, ये जो फूड सिक्योरिटी अगर हम छोड़ दें तो हमारे लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा।
इसी में जो है एक जुड़ा हुआ जो सवाल है वो है ये ना कि कई अर्थशास्त्री और हम ख़ास तौर पे ऐसे अखबार इकोनॉमिक टाइम्स या फिर बिजनेस लाइन इन जैसे अखबारों को पढ़ते हैं, तो ये वो उनके साथ उनका ना एक आर्गुमेंट ये होता है कि आप कैश क्रॉप क्यों नहीं पैदा करते हैं, कैश क्रॉप को पैदा कीजिए और जो है मुनाफा कमाइए।
वही तो बात है कि अगर आपने कैश क्रॉप को पैदा किया,
क्योंकि जैसे पश्चिमी उत्तर प्रदेश का है कि गन्ने का एक उदाहरण है, लेकिन वहाँ पे भी खुश नहीं है किसान।
हाँ हाँ ले, लेकिन आप कैश क्रॉप को पैदा करके आप एक्सपोर्ट करेंगे, कैश क्रॉप प्राइसेस क्रैश होते हैं।
हम्म हम्म
जब कैश क्रॉप प्राइस गिरेंगे तो आपके पास फॉरेन एक्सचेंज नहीं रहेगा फूड ग्रेन खरीदने के लिए।
हम्म
जो लोग कैश क्रॉप उगाते हैं उनके पास पैसे नहीं रहेंगे अनाज खरीदने के लिए। तो कैश क्रॉप यही तो जो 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 अफ्रीका में यही तो हुआ था, आप अनाज के अनाज की जगह पर आपने कैश क्रॉप ग्रो किया, लेकिन कैश क्रॉप प्राइसेस तो बहुत फ्लक्चुएट करते हैं इंटरनेशनल मार्केट में। तो जब फ्लक्चुएट करते हैं तो आपके तो पास कोई प्राइस सपोर्ट नहीं है।
हम्म
अगर प्राइस सपोर्ट नहीं है तो आपका परचेजिंग पावर बिल्कुल नीचे चला जाता है, और जब नीचे चला जाता है तो आपके यहाँ अकाल होता है।
जैसे केरल में रबर के एक प्लांटेशन है।
केरल में रबर का है, हाँ हाँ।
हम्म अब सर अगला जो सवाल है ना वो लेट्स से लोन वेवर या कर्ज माफ़ी को लेके है ना। कर्ज माफ़ी को लेके एक्सपीरियंस जो आमतौर पे ये कहता है कि जो किसान जो है बैंक से ले रहे हैं या इंस्टीट्यूशनल सोर्सेज से ले रहे हैं उनको तो फ़ायदा हो जाएगा, कि आ, आ, सरकार ने लोन वेवर किया और उनको फ़ायदा हो गया, लेकिन जो छोटे किसान हैं जो साहूकार से ले रहे हैं या फिर पंजाब में जैसे आड़तियों से ले रहे हैं, उनको तो कोई फ़ायदा होना नहीं है। तो फिर कर्ज माफ़ी क्यों ज़रूरी है? क्योंकि आप लोगों की एक मांग वो भी है।
हाँ नहीं, ये कर्ज माफ़ी तो ज़रूरी है, हर एक को इससे समान फ़ायदा हो ऐसी तो कोई बात नहीं है।
हम्म
कुछ लोगों को फ़ायदा हो तब भी कर्ज माफ़ी ज़रूरी है, लेकिन हमें ये देखना है कि कैसे ये कर्ज माफ़ी का फ़ायदा ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास पहुंच सकता है। केरल में हमने एक डेट रिलीफ कमीशन बिठाया था। अब डेट रिलीफ कमीशन ने जैसे प्री इंडिपेंडेंस में वो छोटू राम के ज़माने में जैसे हुआ था और बंगाल में फजलुल हक के ज़माने में जैसे हुआ था बिफोर इंडिपेंडेंस 1946 में, वैसे केरला में हमने एक डेट रिलीफ कमीशन बिठाया था।
हम्म हम्म
डेट रिलीफ कमीशन के सामने लोग पर्ची देते थे और वो जहाँ से भी उनका हो लोन, डेट रिलीफ कमीशन उनको कुछ पैसे देती थी जिसकी वजह से वो उस लोन को पे ऑफ करते थे। तो ऐसा हमें कुछ करना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप सही कह रहे हैं कि साहूकार के पास जाते हैं, लेकिन आप पहले पूछिए साहूकार के पास के पास क्यों जाते हैं।
हम्म
बैंक नेशनलाइजेशन जब हुआ उसका तो ये मतलब था कि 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 अब बैंक क्रेडिट किसानों के पास जाएगा, जाता भी था। आप अगर देखेंगे bank credit, proportion of bank credit जो कि एग्रीकल्चर में जाता है वो बढ़ते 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 1989 तक बढ़ता गया, उसके बाद से कम होने लगा है। क्यों? क्योंकि नियोलिबरलिज्म में ये जो नया उदारवाद है इसकी नीति में कोई किसानों के बारे में तो कोई परवाह नहीं करता। तो उनको आपने वो जो एग्रीकल्चर को तो प्रायोरिटी सेक्टर रखा, लेकिन वो प्रायोरिटी सेक्टर में आप अगर एक स्कूटर खरीदेंगे तो भी वो प्रायोरिटी क्रेडिट में आ जाता है। आप कोका कोला अगर गांव में एक प्लांट बिठाती है गांव के पास कहीं, तो वो भी प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग में आ जाता है। तो आपने प्रायोरिटी सेक्टर को इतना ब्रॉड कर दिया कि एग्रीकल्चर कृषि के लिए क्रेडिट ये रिजर्व था वो अब रिजर्व नहीं है, वो कहीं भी जा सकता है।
हम्म
तो आपने तो उसमें काफ़ी वो सब बदलाव लाया है जिसकी वजह से किसानों के पास क्रेडिट आजकल ज़्यादा नहीं जाता है।
हम्म
मैं मैं केरला में कुछ साल था प्लानिंग बोर्ड में, तो मैं जाया करता था बैंक्स वगैरह में पूछने, तो वो सभी कहते थे देखिए हम तो प्रायोरिटी सेक्टर जो लेंडिंग के नॉर्म्स है हम उसको पूरा करते हैं, और फिर कहेंगे लेकिन मैं आपको सच बताऊं पिछले 18 महीनों में हमने एक भी किसान को क्रेडिट नहीं दिया।
तो आप प्रायोरिटी सेक्टर नॉर्म को पूरा कर रहे हैं, लेकिन किसानों को क्रेडिट नहीं मिल रहा है।
हम्म, हम्म,
तो इसीलिए किसान वो साहूकार के पास या आजकल एक नया क्रेडिट सोर्स शुरू हुआ है।
माइक्रो फाइनेंस
हाँ हाँ मैं और, और और भी बहुत सारे जो ब्लेड कंपनीज वगैरह हैं वो उन उन सब के पास जाया करते हैं।
हम्म, हम्म,
तो उस किसानों को वहाँ से तो लाना पड़ेगा back to the institutional credit और उसके अलावा ये भी है कि आप वहाँ से भी कैसे उनको क्रेडिट रिलीफ मिले उसके लिए उनको कुछ सहायता करनी चाहिए उनकी।
हम्म, हम्म, अब आते हैं मजदूरों के सवाल पे ना। तो प्राइवेट सेक्टर का एक बड़ा नाम है अर्नस्ट एंड यंग, उनका एक ब्लॉग है, उसमें एक लेडी जो है वो लिखती हैं कि सरकार जो है बहुत सही कदम पे जा रही है और इसने कोई जो है अपनी दिशा नहीं खोई है, लेबर कोड्स बिल्कुल सही दिशा में है और ये जो है पूरे जो लेबर कोड्स हैं वो एफिशिएंसी को लेके आएंगे। और जब हमने आपका पहले जो let's say वक्तव्य सुना था, उसमें आपने कहा कि को ये जो कोड्स हैं ये neo liberalism with a brutal face हैं।
हम्म।
क्यों आप ऐसा कह रहे हैं कि
नहीं देखिए, वो सौ साल पहले या सौ साल से ज़्यादा, डेढ़ सौ साल पहले जो वर्कर्स ने हमारे यहाँ नहीं दूसरे कंट्रीज़ में बहुत लड़ाई करके उनके कुछ राइट्स हुए थे, उनके कुछ अधिकार हुए थे। ये जो लेबर कोड्स हैं वो अधिकार छीन रहे हैं। तो इसीलिए जो जो हमने अभी तक सोचा था कि वो वो मज़दूरों के पास ये अधिकार है, तो जो कि हमारे देश में अकॉर्डिंग टू लॉ माना गया था, वो जो ट्राइपार्टाइट कॉन्फ्रेंस वगैरह होते हैं हर एक में माना गया था कि हाँ मजदूरों के पास ये अधिकार है, अब आप उसको छीन रहे हैं। तो इसीलिए ये इतना बड़ा रेट्रोग्रेड स्टेप है कि कि you know मुझे तो समझ में नहीं आता कोई कैसे इसको सपोर्ट करे। और आप ये बताइए कि अभी जो हमारे देश में मैन्युफैक्चरिंग का ग्रोथ बहुत कम हो गया है, उसके लिए क्या मजदूर जिम्मेदार है?
हम्म,
स्ट्राइक कहाँ हो रहे हैं? उसके लिए तो यहाँ तो लोगों के पास परचेजिंग पावर नहीं है, इसीलिए आप इसको नहीं बढ़ा सकते हैं। इंडस्ट्रियल ग्रोथ इसीलिए कम हो गया है कि लोगों के पास परचेजिंग पावर नहीं है। तो अगर लोगों के पास परचेजिंग पावर नहीं है तो लोगों के हाथ में परचेजिंग पावर देना चाहिए। और कैसे देंगे? एक उपाय है उसका कि आप मज़दूरों का वेज बढ़ा दीजिए।
या उनको सोशल वेज दीजिए, ऐसा नहीं कि कि सिर्फ उनका प्राइवेट वेज, सोशल वेज दीजिए, यानी कि उनके लिए फैसिलिटीज़ करिए, हेल्थ फैसिलिटीज़ करिए, एजुकेशन फैसिलिटीज़ करिए, जिसके ऊपर अभी वो बहुत सारे पैसे खर्चा करते हैं, तो उनके हाथ में कुछ परचेजिंग पावर आएगा, इसीलिए आप उसको बढ़ा सकते हैं, डिमांड बढ़ेगा और इंडस्ट्रियल आउटपुट भी बढ़ेगा।
और एक जो चीज़ ना मतलब ये आपसे भी मैं जानना चाह रहा था कि अखबारों में, चाहे हिंदी के अखबार हैं चाहे अंग्रेजी के अखबार हैं, एक ना बड़ी कॉमन सी चीज़ है कि आपको हफ्ते में चार दिन काम करना है, तीन दिन आप घर पे आराम से अपने फैमिली के साथ स्पेंड कर सकते हैं। क्या आपको ऐसा कुछ लगता है?
नहीं नहीं, जैसे देखिए, अगर आप हफ्ते में चार दिन काम करते हैं, तीन दिन फैमिली के साथ स्पेंड करते हैं, लेकिन आप उतने ही पैसे आपको मिलता है जो कि पहले मिलता था, फिर तो ठीक है, फिर तो आपका लेजर बढ़ गया, यानी कि आपकी छुट्टी बढ़ गई।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन अगर आप चार दिन काम करेंगे और पहले आप छः दिन काम कर रहे थे, पहले आपको छः दिन के लिए तनख्वाह मिलती थी, अब ये आपको चार दिन का तनख्वाह मिल रहा है, तो आपके परचेजिंग पावर में तो घट घट गया ना परचेजिंग पावर।
हम्म।
तो इसीलिए लोग जब जब कहते हैं कि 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 आप ज़्यादा लेजर करिए, लेकिन लेजर पैसे तो उन, उतना ही होना चाहिए ना।
हम्म।
तो कोई भी इकोनॉमिस्ट ये नहीं कहता है कि आ, हम आपको उतना ही मजदूरी देंगे लेकिन हम आपको ज़्यादा छुट्टी देंगे।
हम्म।
ठीक है, फ्रांस में तो इसी की इसी इसी के लिए तो फ्रांस में तो अब बड़े ज़ोरों से वो स्ट्राइक वगैरह चल रहे हैं।
हम्म। हम्म। एक सवाल सर खेत मजदूरों को लेके है ना, और मतलब नरेगा के संदर्भ में हमने एक अभी प्रोटेस्ट देखा और वो ये चल ही रहा है। वेस्ट बंगाल के मजदूर जो हैं जंतर मंतर पर है और वो बैठे हुए हैं अभी भी।
हाँ, हाँ,
अ, उनका तो एक तरीके का विवाद है राज्य सरकारों के बीच में और केंद्र के बीच में। राज्य सरकारें कह रही हैं कि हमारे पास पैसा नहीं है मजदूरों को देने के लिए। अब ऐसे में हमें जो है प्रधानमंत्री का एक बयान भी नज़र आता है जो संसद में उन्होंने दिया था। इसमें उन्होंने कहा था कि ये इस स्कीम को मैं ज़िंदा रखूँगा ताकि आपको बता पाऊँ कि ये कांग्रेस की कितनी बड़ी खामी थी या कितनी बड़ी नाकामी थी। तो इस पूरे मुद्दे को हम कैसे समझें? मतलब एक तरफ तो प्रधानमंत्री ऐसा बयान दे रहे हैं और फिर जो है
देखिए, वो आज़ादी के बाद जितने सारे लॉज आए हैं उनमें से मुझे लगता है सबसे अच्छा है ये M G N R E G S.
हम्म।
कम से कम छोटा है, ज़्यादा नहीं है, लेकिन कम से कम कुछ सपोर्ट तो मिला मजदूरों, खेत मजदूरों के लिए। और वो जो सपोर्ट मिला उससे बड़े लोगों में बड़ा उत्साह हुआ था। 2009 इलेक्शन तो इसी वजह से मनमोहन सिंह जीते थे। तो तो ये जो कांग्रेस की कमी वगैरह नहीं, ये कांग्रेस से ज़्यादा इसकी, इसका मुख्य कारण है M G N R E G S की लेफ्ट का प्रेशर।
हम्म,
उस ज़माने में लेफ्ट मनमोहन सिंह गवर्नमेंट को सपोर्ट करता था, तो लेफ्ट का प्रेशर, सिविल सोसाइटी ग्रुप्स का प्रेशर और वो जो उनका वो जो नेशनल एडवाइजरी काउंसिल का प्रेशर, बहुत सारे प्रेशर्स एक साथ जुड़ गए और ये हुआ। और ये जो हुआ बहुत बढ़िया हुआ।
हम्म,
लेकिन उसके बाद से नियो लिबरलिज्म का हमेशा ये उद्यम रहा है कि हम इसको कैसे ख़त्म करें।
हम्म,
पहले भी चिदम्बरम उसके लिए ज़्यादा पैसा नहीं देते थे और कहते थे वही जो जो आजकल मोदी कह रहे हैं कि भाई अगर ज़रूरत पड़ी हम देंगे। लेकिन अभी तो मोदी सरकार में तो इसको बहुत ही उसी उसी तरीके को अपना रहे हैं, लेकिन बहुत ही <laughs> ब्रूटली।
हम्म,
तो यानी कि देखिए पिछले साल, दो साल पहले एक लाख बारह हज़ार करोड़ M G N R E G S के लिए खर्चा हुआ था और इसी वजह से बहुत सारे लोग जिंदा हैं, क्योंकि उस ज़माने में जब आपने लॉकडाउन किया, लोग गांव में आए, गांव में तो कुछ भी नहीं था, गांव में कैसे रहेंगे, तो उनको M G N R E G S से बड़ी सहायता मिली। अब एक लाख बारह हज़ार उसको आपने अभी घटाकर साठ हज़ार कर दिया।
साठ हजार करोड़।
अगर आप साठ हज़ार करते हैं तो तो अगेन वो कहते तो हैं कि भाई ज़रूरत पड़ी तो हम देंगे, लेकिन अगर साठ हज़ार से ज़्यादा डिमांड है और वेजेस नहीं मिल रहे हैं तो लोग काम करना भी बंद कर देंगे, अप्लाई करना भी बंद कर देंगे उसके अंदर, क्योंकि अगर पैसे नहीं मिल रहे हैं तो कौन काम करेगा, और पैसों के लिए अगर छः महीने एक साल वेट करना पड़ेगा तो कौन काम करेगा।
हम्म,
तो इसीलिए और, और, और वो अब तो वो आइडेंटिटी में भी वो जो डिजिटल उन्होंने किया है, उस कहाँ गांव में तो डिजिटल है नहीं, तो, तो इसी वजह से भी और सारे लोगों को आ, शायद नौकरी नहीं मिलेगी।
हम्म, हम्म,
तो इसीलिए मोदी सरकार अंडर वन प्रीटेक्स्ट और अनदर कोशिश कर रही है कि M G M G N R E G S बंद हो जाए, और अगर M G N R E G S बंद हो गई तो उससे जो डायरेक्ट फ़ायदा मिलता था वो तो नहीं मिलेगा, और दूसरी बात यह है उससे जनरल लेवल ऑफ वेजेस को भी थोड़ा सा सपोर्ट मिलता था, वो नहीं मिलेगा, तो उससे वेजेस भी कम हो जाएंगे।
हम्म।
तो एक तरफ तो एम्प्लॉयमेंट नहीं मिलेगा और दूसरी तरफ जो एम्प्लॉयमेंट मिलता है उसमें भी वेजेस कम हो जाएंगे।
शुक्रिया सर बात करने के लिए न्यूज़ क्लिक से। तो ये थे प्रभात पटनायक। बाकी खबरों के लिए जुड़े रहिए न्यूज़ क्लिक से।